तो ये हमारा मटर बोंडे की रेसिपी बनके तैयार है। ऊपर से बिल्कुल क्रंची और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट। मटर बोंडे की रेसिपी के लिए हमने लगभग 200 ग्राम के आसपास मटर लिया है और उसे एक मिक्सी जार में इसे दरदरा हम पीस लेंगे कुछ इस प्रकार से। इसे ज़्यादा हम पतला नहीं करेंगे पीस के। देखिए कुछ इस प्रकार से इसका टेक्सचर रहेगा, बिल्कुल एक से दो बार हल्का चलाना है। अब हम एक बाउल लेंगे, उसमें हमने दही लगभग दो से ढाई सौ ग्राम के आसपास डाला है और दही में हमने आधी इंच अदरक का टुकड़ा घिस के डाला है, दो से तीन हरी मिर्च को काट के बारीक बारीक टुकड़ों में, और आधी चम्मच के आसपास जीरा और अजवाइन मंगरेला हमने आधी चम्मच देनी है। और इसमें मैदा हमने एक कटोरी लिया है, ये मैदा हमारा लगभग डेढ़ सौ ग्राम के आसपास है। और चावल का आटा ये लगभग सत्तर से अस्सी ग्राम के आसपास है। और उसके बाद हम नमक डाल के इसमें मटर के दाने डालेंगे। चावल का आटा जो रखना है हमें मैदे से आधा रखना है। और उसके बाद से हम इसमें हरी धनिया डाल के इसे अच्छे से इसका टेक्सचर बनाएंगे, इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिए इसमें थोड़ी सी पानी डाल डाल के हम इसे मैश करेंगे और अच्छे से इसे मिलाएंगे। ये मूल रूप से साउथ इंडिया की डिश है। तो ये देखिए हमारा इस प्रकार से कुछ इसका टेक्सचर अभी बना है। तो थोड़ी सी और पानी डाल के हम इसे, इसको हम पतला भी नहीं करेंगे ज़्यादा, इसे हम 10 मिनट तक रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे। और लास्ट में जब हम फ्राई करेंगे इसे तो उसमें खाने वाला सोडा ऐड करेंगे ताकि ये अच्छे से ये फूले। तो लास्ट में खाने वाले सोडा हम मिला के तो इस प्रकार से हमारा कुछ इसका टेक्सचर फाइनली बना है। तो आप देखेंगे तो ये देखिए हम 10 मिनट के बाद इसे अब तलेंगे। तो उसके लिए हमने एक फ्राई पैन लिया है और उसमें तेल डाल के इसे बारी बारी से इसी प्रकार से हाथों के सहारे इसमें डालेंगे। आपको ज़्यादा पतला लगे ये टेक्सचर तो इसे थोड़ी सी गाढ़ी कर दें मैदे डाल के। तो देखिए बारी बारी से हम इस प्रकार से हमने डाल दिया है। अब इसे थोड़े से इसे चला देंगे। तो अब हम इसे पलट देंगे बारी बारी से। अब पलटने के लिए आप किसी चम्मच के मदद से आप इसे पलट सकते हैं। तो ये देखिए हमारा मटर का बोंडा कितना अच्छा फ्राई हुआ है।
तो ये देखिए, और आप इस रेसिपी को एक बार बना के खाएँगे तो बहुत ही मज़ा आने वाला है इन सर्दियों में मटर के बोंडे। तो अब हम इसे निकाल लेंगे, क्योंकि हमारा ये दोनों तरफ से ये पक चुका है। तो आप इसे, ये हमारा फर्स्ट बैच था, अब इसे सेकेंड बैच में भी इसी प्रकार से हम तल लेंगे इसे। तो ये देखिए, तो इसी प्रकार से हमने सारे प्रक्रिया को करनी है। आप इसे चाहे तो किसी भी चटनी के साथ या फिर सॉस के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। इसे मटर के पकौड़े भी अपने साइड में हम बोल सकते हैं इधर, हालांकि ये मूल रूप से साउथ इंडियन डिश है। तो ये देखिए कितना अच्छा हमारा मटर का बोंडा बन के तैयार हुआ है। इसे मैसूर बोंडा के नाम से भी जाना जाता है, मैसूर बोंडा वही बोलते हैं इसे। तो ये देखिए हमारा फाइनली बन चुका है। अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए हमारा मटर के बोंडे बन के तैयार है। तो इसे सर्व के लिए हम इस पर सॉस डाल देंगे। सॉस के साथ आप सर्व कर सकते हैं इसे। तो अब हम इसे तोड़ के देखते हैं इसका टेक्सचर। ये ऊपर से बहुत ही क्रंची होता है फ्रेंड्स, और बीच बीच में बहुत ही सॉफ्ट होता है।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।